हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रिया और आपका स्वागत है the spice clinic में। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि आज हम बनाने जा रहे हैं दाल बाटी चूरमा। हम सब जानते हैं rajasthani food कितना रिच होता है, कितना स्वादिष्ट होता है और अगर ये घर पे बैठे मिल जाए तो कहना ही क्या। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको ऐसी ही रेसिपीज़ और भी मिलती रहें। तो बिना किसी देरी के चलिए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ले लिया है आटा। इसके लिए मैंने तीन कटोरी आटा लिया है। तीन कटोरी आटा में हमने मिला दी है पौना कटोरी सूजी। सूजी आप बारीक मोटी कोई भी ले सकते हो, पर अगर आप मोटी सूजी लोगे तो इसका टेस्ट बढ़िया आएगा। साथ ही हमने मिला दिया है थोड़ा सा नमक। नमक के बाद हमने मिला दी है इसमें थोड़ी सी अजवाइन। दोनों आधा आधा चम्मच मिलाए हैं। और साथ ही हमने मिला दिया है इसमें आधा टीस्पून खाने का सोडा। इसको हमने सूखे ही अच्छे से सब तरफ से मिला देना है ताकि नमक अजवाइन अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हमने इसके अंदर घी डालना है। इसके अंदर हमने डाला है छः चम्मच घी। मैंने देसी घी यूज़ करा है। देसी घी का अगर आप मोयन डालोगे तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। देखिए, हमें इसको इस तरह से हिलाना है ताकि घी सब तरफ आसानी से मिल जाए। मुझे ये थोड़ा सा कम लग रहा था, मैंने इसमें तीन चम्मच घी और डाल दिया है। ये इस तरह से थोड़ा बाइंड हो जाना चाहिए, इससे हमारी बाटी बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अब इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमने एक सेमी सॉफ्ट सा डो लगाना है। आपका डो ना तो बहुत ही टाइट होना चाहिए और नो ना ही बहुत ही सॉफ्ट। इस तरह से हमने इसको अच्छे से गूंध लेना है और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट डो लगा लेना है। देखिए, हमारा आटा अच्छे से गूंद गया है। इसके बाद हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा आटा रेस्ट हो रहा है हम दाल की तैयारी करेंगे। सबसे पहले लेंगे वन फोर्थ कप धुली उड़द की दाल। इसके साथ ही हमने इसमें मिक्स कर देनी है वन फोर्थ कप मूंग की दाल। धुली मूंग की दाल ली है हमने और अरहर की दाल भी वन फोर्थ कप ली है, वन फोर्थ कप चना दाल और वन फोर्थ कप ही हमने लेनी है मसूर की दाल। हम इसमें इसको अच्छे से पानी डालकर दो से तीन बार धोकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे। दाल बाटी चूरमा में जो हम दाल बनाते हैं वो panchmeldal होती है, यानी इसमें पांच तरह की दालों का मिक्सचर होता है। ये बहुत ही delicious बनती है। इस तरह से इसको धोकर हमने अच्छे से धो देना है और पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं इसको एक कुकर में ट्रांसफ़र कर दूंगी।
इसके साथ ही हमने इसके अंदर डालना है पानी। पानी मैंने इसमें डालने हैं दो कप। साथ ही आधा चम्मच हमने डाल देना है नमक और आधा चम्मच हल्दी। बस ये दो चीज़ें ही जाएंगी। और हमने इसका कुकर का ढक्कन लगाकर इसको चार से पाँच विसल आने तक पकाना है। दूसरी तरफ हमारा आटा भी रेस्ट कर चुका है। अब हम इसकी बाटी बनाना शुरू करेंगे। इसको एक बार हमने अच्छे से गूंथ लेना है ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। देखिए, इस तरह से इसको अच्छे से हमने दबा दबा कर गूंथ लेना है। अब हम इसकी छोटी-छोटी पेड़ियाँ लेंगे। इसकी पेड़ियाँ हमारे टेनिस बॉल के साइज़ की होनी चाहिए, बहुत बड़ी पेड़ी नहीं लेनी है। और इस तरह से हमने इसको फ्लैट कर लेना है। देखिए, इस तरह से फ्लैट करके हमने इस तरह से सब तरफ से इकट्ठा करके इसकी बाटी बनानी है, एक पेड़ा बनाना है। इसको डायरेक्ट पेड़ा बनाकर हमें नहीं रखना है, नहीं तो वो अंदर से कच्ची रह जाएगी और काफ़ी सॉलिड बनेगी। अगर हम इस तरह से बनाते हैं तो हमारी बाटी अंदर से खोखली रहती है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होती है। इस तरह से मैंने सारी पेड़ियों से बाटी तैयार कर ली है। आप चाहें तो इसको अंदर को हल्का सा दबा भी सकते हैं। ये देखिए, मेरी कुकर ने भी लास्ट सीटी बजा दी है। अब मैं इसकी गैस ऑफ कर दूंगी। दूसरी तरफ मैंने सारी बाटी तैयार कर ली है। अब हम इसको एक बेकिंग ट्रे के ऊपर थोड़े-थोड़े डिस्टेंस पर प्लेस करेंगे। इस तरह से मैंने अपने ओटीजी को प्री हीट कर लिया है 10 मिनट के लिए 220 डिग्री पर। अब हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ेंगे। अगर आपके घर में ओटीजी नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, आप इसको कढ़ाई में भी तैयार कर सकते हो। मैं आपको बता देती हूँ कैसे करना है। एक पुरानी कोई भी कढ़ाई ले लें, उसमें नमक डाल दें। हमने नमक को प-, 10 मिनट के लिए प्री हीट करना है, जिस तरह से हम ओटीजी को करते हैं। इसके अंदर एक स्टैंड रख दें। जब ये प्री हीट हो जाए तब हम इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे, उसके ऊपर हम अपनी बाटी प्लेस करेंगे और इसको ढक्कन लगाकर मीडियम आंच पर हमें 15 से 20 मिनट के लिए बेक कर लेना है। दूसरी तरफ हम अभी तड़का लगाने की तैयारी करते हैं। उसके लिए एक कढ़ाई में जीरा डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने ऑयल ले लिया था। जीरा हमारा अच्छे से तड़क गया है। अब हम उसमें डाल दी है हरी मिर्ची। हरी मिर्ची मैंने एक ही डाली है, आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा इसको कर सकते हो। इस तरह से हमें इन दोनों चीज़ों को थोड़ी देर के लिए भून लेना है।
हमें इसे जलाना नहीं है, हमें इसे हल्का सा बस भूनना है। इसके बाद जब हमारी हरी मिर्च और जीरा अच्छे से भून जाए, हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के चॉप करे हुए प्याज। अब हमें इसको भी हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। इस तरह से इसको बीच-बीच में हिलाते जाएं और अच्छे से पका लें। देखिए हमारा तड़का हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। दूसरी तरफ हमारी दाल का कुकर भी ठंडा हो चुका है। देखिए हमारी दाल अच्छे से गल गई है, ये इतनी गल जानी चाहिए। दूसरी तरफ ध्यान रखें कि आपका तड़का भी जले नहीं। हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो गया है। हमें बस इसको बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है, इसको हल्का सा और ब्राउन करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर। इनको भी हमने अच्छे से पकाना है जब तक कि अच्छे से मैश ना हो जाए और इसका पानी सूख ना जाए। इसके बाद हमने साथ ही डाल दिया है आधा चम्मच नमक, ताकि टमाटर को गलने में दिक्कत ना हो। हल्की सी मैंने इसमें डाली है लाल मिर्ची, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और हमने इसमें डालना है धनिया पाउडर, बस ज़्यादा मसाले नहीं डलते, हल्का सा बाद में हम इसके ऊपर डालेंगे गरम मसाला। इसको अच्छे से भूनना है जब तक कि हमारा मसाला घी ना छोड़ दे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से पक गया है, इसने हल्का सा घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसके अंदर दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने सारी दाल धीरे-धीरे करके इसके अंदर मिला दी है। अब हम इसको अच्छे से हिला देंगे। देखिए अभी ये आपको बहुत गाढ़ी लग रही होगी। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा तो मैंने धोकर ही डाल दिया था कुकर में से पानी के साथ, ताकि पूरी की पूरी दाल इसके अंदर चली जाए और वेस्टेज ना हो। बाकी हम इसके अंदर मिलाएंगे एक से डेढ़ गिलास पानी, क्योंकि इसे अभी हमें थोड़ी देर पकाना है, तभी हमारी ये राइट कंसिस्टेंसी में आएगी। और इसे हमने पकने के लिए छोड़ देना है। हमारी दाल को ढककर पकने के लिए छोड़ दिया है। दूसरी तरफ हम देख लेते हैं हमारी बाटी भी बिल्कुल ऑलमोस्ट देखिए कितनी ब्राउन, कितनी बढ़िया तैयार हुई है। इसे मैंने निकाल लिया है।
देखिए इसके ऊपर कितना बढ़िया रंग आया है। इतने में हम चूरमा बनाने की तैयारी करते हैं। इस टाइम काफ़ी गर्म है, थोड़ा ध्यान रखें, इसको थोड़ा ठंडा हो जाने दें। मैंने चार बाटी ले ली है, उसको थोड़ा ठंडा करके मैंने एक मिक्सर जार में शिफ्ट कर लिया है। इसे हमें थोड़ा दरदरा होने तक पीसना है। दूसरी तरफ हमारी दाल में भी उबाला आ गया है। इसे एक दो बार अच्छे से हिला दें और थोड़ी देर पाँच मिनट पर पकने दें। मैं इसमें नमक चेक कर लेती हूँ। इसमें मैंने हल्का सा नमक और डाला है और थोड़ा सा गरम मसाला डालकर मैंने इसको बंद कर दिया है। अगर आपके पास धनिया है तो आप इसके ऊपर धनिया भी ज़रूर डालें तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। दूसरी तरफ हमारी बाटी का हमने दरदरा पीस लिया है, एक पैन रख लिया है, उसमें डाल दिए हैं दो चम्मच देसी घी के। देसी घी जब अच्छे से थोड़ा गर्म हो जाए तब हम इसके ऊपर डाल लेंगे जो हमने पीस कर बाटी का चूरमा तैयार करने के लिए उसको पीसा था, और इसको थोड़ी देर के लिए हमें देसी घी में पकाना है। इसमें जब खुशबू आने लग जाए तब हम इसके अंदर डालेंगे पिसा हुआ चीनी यानी कि बूरा। वो आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। अगर आप ज़्यादा पसंद करते हो तो आप थोड़ा ज़्यादा डालें। मैंने इसमें दो चम्मच, दो टेबल स्पून चीनी के डाले हैं और इसको अच्छे से हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे। ध्यान रखें इस टाइम पर हमने गैस इसकी ऑफ़ कर दी है। अगर आप गैस ऑफ़ नहीं करोगे तो इसकी चाशनी बन जाएगी। इसको अच्छे से हिला दें। लो जी, हमारा चूरमा तो हो गया है तैयार। इसको साइड पे रख दें ठंडा होने के लिए। अब हम इसको प्लेस करते हैं। सबसे पहले हमने एक कटोरी में डाल दी है दाल। दूसरी कटोरी में हम डालेंगे चूरमा और साथ ही हमने रख दिया है हरी मिर्च और प्याज, क्योंकि rajasthani food काफ़ी spicy रहता है और बहुत ही रिच होता है। बाटी को इस तरह से देसी घी में अच्छे से डुबोकर तब खाया जाता है। अगर आप इतना देसी घी नहीं खाना चाहते तो इसको थोड़ा ऊपर से भी लगा सकते हो, पर rajasthani food का असली मज़ा इसी तरह से आता है। बाटी को लीजिए, उसको अच्छे से देसी घी में डिप करिए और दाल और चूरमा के साथ सर्व कीजिए। यकीन मानिए आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। इसको एक बार ज़रूर बना कर देखें, सब के सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी कुकिंग।